बहुत अच्छा है वो लखपती बनेगी इंडिपेंडन्ट हो जाएंगी उसे घर और भी आबाद होगा हम उमीद करेंगे कि वो नरम रहेंगी ये नहो के फिर शादिया तूट जाएंगी केंदरी वित मंतरी निर्मरा सीता रमण ने गुरुवार को संसत के सन्युक्त सत्र में अंतरिम बजट पेश किया बीजेपी नेताओं ने इस अंतरिम बजट को समावेशी और इनोवेटिव बताया है तो वहीं विपक्ष इस बजट को लेकर कई तरह के सवाल उठा रहा है और तंज कस रहा है वित मंतरी का मानना है कि उनके लिए देश में महिला, गरीब, युवा और किसान जैसी चार जातिया है और यह बजट उन पर ही फोकस करता है वित मंतरी निर्मला सीता रमण ने अंतरिम बजट में महिलाओं के लिए कई योचनाओं की घोशना की है सरकार ने लगपती दीदी का लक्ष दो करोन से बढ़ा कर तीन करोन करने का फैसला किया है उन्होंने कहा कि लगपती दीदी को बढ़ावा दिया जायेगा मोजी सरकार के चुनावी साल का यह अंतिम बजट है जिसको लेकर नेफनल कॉन्फरेंस फारुक अब्दुल्ला ने भी बयान दिया है उन्होंने कहा कि असली बजट तो जुलाई में आएगा इस अंतिरिम बजट में कोई ऐसी बात नहीं है हम उमीद करते हैं कि जम्मु कश्मीर में परिटन बढ़ेगा साथी उन्होंने लगपती दीदी को लेकर भी बड़ा बयान देते हुए कहा कि अच्छा है वह लगपती बनेगी घराबाद होगा साथी उमीद है कि वह नरम रहेंगी कहीं ऐसा नहों कि फिर शादियां तूट जाएं असले बजट तो जुलाई में आएगा इंट्रिय बजट में कोई ऐसी बात नहीं नहीं मैं जो कुछ बताना नहीं है यह तो वह प्राना बजट चल रहा है जो कामें हैं वो करनी है ठीक है चल रहा है हम अमीद करते हैं कि लोगों को फाइदा हो हमारी तो यही है कि वतन आगे बढ़े तरक्की करे इंफ्लेशन डाउन आए एंप्लॉइमेंट बढ़े इंडस्टी बढ़े हमारी यही तो खायश है टॉरिजम बढ़े जी टुएंटी में जो आए थे टॉरिजम की मीटिंग हुई थी कश्मीर में हम अमीद करते हैं कि बाहर से और लोग आएंगे टॉरिजम में और अभी बरफ पड़ी है अच्छी तो स्कीन के सीजन शुरू हो जाएगा उमीद करते हैं वो भी आएंगे बहुत अच्छा है वो लखपती बनेगी इंडिपेंडन्ट हो जाएंगी उसे घर और भी आबाद होगा हम उमीद करेंगे कि वो नरम रहेंगी यह नहो के फिर शादियां टूट जाएंगी यह नहीं होना चाहिए इसके साथ ही पियम मोदी ने इस बजट पर क्या कुछ कहा है वो भी सुनी इस बजट में कंटिनुटी का कॉन्फिडेंस है यह बजट विक्सीद भारत के चार स्थम युवा गरीब महला और किसान सभी को एमपावर करेगा निर्मला जी का यह बजट देश के भविश के निर्मार का बजट है